नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और खुशामदीद। Very very welcome to all of it the session. This is your master teacher Harsh Priyam और आज बहुत ही बढ़िया सा एक इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है, मसला है जिस पे बात करने आया हूँ। तो चलिए ज़्यादा वक्त ज़ाया नहीं करते हैं और पहले डायरेक्टली मुद्दे पे आते हैं कि भाई Negative thoughts को कैसे कंट्रोल किया जाए या फिर कैसे इन सबसे ऊपर उठकर अपने लक्ष्य पे फोकस किया जाए। Because अगर सही मायने में पूछा जाए तो ये ख्याल सबके अंदर आता होगा कि अगर नहीं हुआ तो क्या होगा, है ना। और ऐसा नहीं कहूंगा कि ये सिर्फ तुम्हारे अंदर आता है या नहीं आना चाहिए, because ये एक ह्यूमन मेंटालिटी है। इसको कहते हैं द क्या कहते हैं, द साइकोलॉजी ऑफ फियर। और डर होना ज़रूरी भी है, because डर एक ऐसी चीज़ है, uh, मतलब एक साइकोलॉजिस्ट ने कहा था, डर एक ऐसी चीज़ है जो आपको ज़िंदा रहने में मदद करती है। एग्जाम्पल के तौर पे कि अगर मान लीजिए सामने से ट्रेन आ रही है तो आपको डर है, आप इसीलिए उसके पास नहीं जाते या उसके सामने नहीं जाते, क्योंकि अगर डर नहीं होगा तो इंसान चला जाएगा और वो मर जाएगा। तो डर इंसान को जिंदा रखने के लिए ज़रूरी है और इस एक डर का ही प्रारूप है कि हम Negative thoughts के शिकार होते हैं, because हमारे अंदर डर होता है कि अगर नहीं हुआ तो क्या होगा, ज़िंदगी आगे कहाँ जाएगी। और ये सारे डर की वजह से बहुत सारे सिचुएशंस सामने आती हैं और उन सिचुएशंस में कई बार बहुत सारा वक्त ज़ाया होता है, बहुत सारा एनर्जी खराब होता है। तो आज का सेशन इसी के लिए है, ठीक है। तो चलिए सेशन को शुरू करने के पहले जिस बच्चे ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, कृपया करके वीडियो लाइक कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, बिकॉज ऐसे ही सारे वीडियोस इस चैनल पे आते रहते हैं, इंफॉर्मेशनल एंड मोटिवेशनल वीडियोस। तो इन इंफॉर्मेशनल मोटिवेशनल वीडियोस का आप तक पहुंचना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज ये वीडियो बनाए ही आपके लिए जाते हैं। तो अगर ये वीडियो आप तक पहुंचे टाइम पर, ये चाहते हैं आप, तो इसके लिए बहुत ज़रूरी होगा कि आप नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दें और बाजू में जो बेल आइकन है उसको ऑन कर दें, सो दैट कि आपको नोटिफिकेशंस आ जाए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। ये रहे कुछ तरीके जिससे आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं। अगर कोई भी ऐसा बच्चा है जो मुझसे कनेक्ट करना चाहता है किसी भी चीज़ को लेकर, तो व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, ये तीनों आईडी मेरी यहाँ दी हुई है। हाँ जी, तो शुरू करते हैं एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। शुरू करने के पहले मैं बताना चाहूँगा, इस वीडियो का क्रेडिट डालना मैं भूल गया, बट मैं हमेशा क्या करता हूँ कि बच्चा, कोई ना कोई बच्चा मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके अपना कोई ना कोई एक दिक्कत लिखता है। तो एक बच्चे ने ये कमेंट डाला था कि सर कैसे Negative thoughts को कंट्रोल करें और कैसे उन थॉट्स से ऊपर उठकर अपने लक्ष्य पे पूरी तरह से फोकस्ड रहें। अ, मैं बहुत माफ़ी चाहता हूँ कि उस बच्चे का नाम नहीं लिख पाया, लेकिन आप सबको ये बताना चाहूँगा कि आपको भी जो दिक्कत आ रही हो, आप उस दिक्कत को बेझिझक होकर नीचे कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए। हो सकता है कि जो दिक्कत आपको आ रही हो वो कई हज़ारों और बच्चों को आ रही हो, कई सारे, कई सैकड़ों बच्चों को आ रही हो, तो वो सारे बच्चे आपके उस कमेंट को सपोर्ट करेंगे, एक लाइक they देंगे कि हाँ हाँ सर इस पे वीडियो बनाइए, हमें भी दिक्कत है। तो आपका कमेंट बहुत टॉप रेटेड हो जाएगा और वो मुझ तक तुरंत पहुंचेगा और मैं उस पर सबसे जल्दी वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो आप कमेंट करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। वैसे मुझे लगता है अभी तक बहुत सारे बच्चों ने कमेंट करना शुरू भी कर दिया होगा कि अरे हाँ सर ये अच्छा मौका है, एक मिनट रुक के कमेंट कर ही लेते हैं। तो कर लीजिए नीचे कमेंट बॉक्स में, क्योंकि कमेंट करना ज़रूरी है, उसी से मुझे पता चलेगा कि अगला वीडियो आपके लिए क्या लाना ज़रूरी है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। अब ये एक बड़ी सिंपल सी, बड़ी प्यारी सी स्टोरी है और आजकल खासकर यूट्यूब पे शॉर्ट्स में बड़ी वायरल हो रखी है कि एक बार अब्दुल कलाम साहब का इंटरव्यू हो रहा था, तो कलाम साहब ने कहा कि I had a dream of becoming an air force pilot, so I worked really hard and I gave interview for air force, but twenty one candidates were there, nineteen got selected, but I was among those two candidates. I did not get selected. So he was not selected and his dream of becoming Air Force pilot went into vain. Thereafter he got selected into DRDO and from there onwards he, he continued his journey. After a few years, not few years, after a, a, a time of period, he became the supreme commander of all the armed forces in India. He became the president of India. So he just gave a call to the Indian Air Force chief, Air Force chief, you can just imagine. And he said that I want to fly an fighter plane. So will you teach me fighting? Uh, will you teach me uh, how to fly a plane? So Air Force, come like he is the supreme commander of all the forces. Who can deny that? Who can deny him? So Air Force pilot, uh, Air Force chief said that yes sir, why not? He taught him the entire flying thing. He got trained, and after that, he the he is the he, he is the only president I guess who who have ever fly means flown uh, uh, what you can say that uh, fighter plane. He's the only Indian president. So that this happened with him. Now with this story what what is there to learn? हम लोग के लिए सीखने के लिए क्या है? तो देखो, सीखने के लिए यही बात चीज है कि आप सपने देखो, सपने कब पूरे होंगे, कैसे पूरे होंगे, ये थोड़ी आपकी मेहनत पे डिपेंड करता है, थोड़ा किस्मत पे डिपेंड करता है और थोड़ा वक्त पे डिपेंड करता है। लेकिन आपका काम है सपने देखना, बिकॉज अगर सपने ही नहीं देखोगे तो वो कभी पूरे होने वाले पाइपलाइन में आएगी ही नहीं। कलाम साहब का सपना था फाइटर प्लेट फाइटर पायलट बनने का, नहीं पूरा हुआ उस वक्त। जिंदगी को कुछ और मंजूर था। इन्होंने अपना काम करते रहे, काम करते रहे। एक टाइम पर ये ऐसे मुकाम पर आकर खड़े हो गए जहां पर इन्हें वापस से मौका मिला कि अपने सालों पुराने सपने को जी लिया जाए। और अगर इस कहानी को सोचा जाए तो इस कहानी से एक बड़ी प्यारी सी चीज़ निकल आती है कि यार अगर उस वक्त ये चिंता कर कर बैठ गए होते या हताश हो गए होते तो शायद आज यहाँ तक नहीं पहुंच पाते। ज़िंदगी का ये चेहरा, ये आईना, ये कभी देख ही नहीं पाते, है ना। तो इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने हालातों से निराश नहीं हो, हाला अपने किए गए परिश्रम के परिणामों से निराश ना हो, बिकॉज परिश्रम जरूरी है, परिणाम तो उसका बस एक फल है। फल कैसा आता है ये ऐसे भी आपके हाथ में नहीं होता है ना। चलिए अब, और ये थॉमस एडिसन का भी एक बहुत प्यारा सा कोट है, शुरू करने के पहले इसको मैं जरूर कहना चाहूंगा। थॉमस एडिसन का ये कोट था that many of life's failure are, uh, are, uh, are people who did not realize how close they were to success when they gave up. तो एक्चुअली थॉमस अल्वा एडिसन का एक बहुत ही फेमस सा, अ, किस्सा बहुत फेमस है, और वो किस्सा ये है कि थॉमस एडिसन ने बल्ब बनाने के पहले इनके 1000 या 1001 एक्सपेरिमेंट्स फेल हुए थे। तो ऑलमोस्ट नौ सौ निन्यानवेवा वाला जो मतलब ये बल्ब था, तो वो 999 वाला जो बल्ब था वहां तक ये गए, फेल हो गया, और हजारवां बल्ब इनका सक्सेसफुल रहा। तो इसी के बाद इन्होंने कहा था ये वाला कोट कि अगर ये 999 पे भी जाके रुक जाते ना, बिकॉज 999 बहुत होता है, तो हजारवें पे पहुंच नहीं पाते। लेकिन इन्होंने कभी नहीं रुकने की ठानी, इन्होंने कभी सोचा नहीं कि नहीं रुकना है मेरे को, इन्होंने सोचा कि नहीं मेरी थ्योरी सही है, मेरा कॉन्सेप्ट सही है, तो काम करना चाहिए। He went on doing on and on and on, experiment करते गए करते गए करते गए, और आज हमारे पास बल्ब है। तो this is a very important thing कि आप गिव अप जब कर रहे हो तो आपको रियलिटी में नहीं पता है, क्योंकि सक्सेस दिखता थोड़ी है, आपको रियलिटी में नहीं पता है कितने क्लोज पहुंच गए थे। हो सकता है कि बस अगले ही कदम मंजिल थी और आप उसी के पहले रुक गए। कहते हैं ना वो वाला गाना मैं, अ, कई बार गुनगुनाता हूं, आपको भी सुनाता हूं, ये सफ़र बहुत है कठिन मगर ना उदास हो मेरे म-, हम सफ़र, नहीं रहने वाली ये मुश्किलें, ये है अगले मोड़ की मंजिलें। तो ये अगले मोड़ पे ही हो सकता है मंजिल बैठी हो और आप बस वो दो कदम और चलने से चूक गए तो गड़बड़ हो जाएगी। ठीक है, चलिए, और ये आखिरी का पॉइंट, हिस्ट्री शोज, इतिहास इस बात की गवाह है कि there is no point assuming why you will not succeed. इतिहास में ऐसा कहीं कोई जिक्र नहीं है, इतिहास इस बात की पूरी तरह से गवाही देता है कि अगर आप मेहनत करेंगे तो आपको सक्सेस ना मिले, ऐसा हो ही नहीं सकता। इतिहास ऐसे लोगों से भरा हुआ है जिन्होंने मेहनत किया, देर ही सही, लेकिन उनको मंजिल जरूर मिली। ठीक है, तो ladies and gentleman let's get started, शुरू करते हैं। तो देखो, our actions influenced by our thoughts because we do not have, uh, we do have, we do what we think. अब देखो, शुरू करने से पहले Negative thoughts को कैसे रोका जाए और कैसे इसको कंट्रोल किया जाए, एक बहुत प्यारा सा, म, डायग्राम या चार्ट, फ्लो चार्ट मैं बताता हूँ। ये मैंने सुना था, अ, Gaur Gopal Das, he is also, uh, one of an ISKCON, uh, fellow mate, uh, ISKCON, uh, क्या कहते हैं, इस्कॉन में ही इज अ सेंट। तो इन्होंने एक, एक बड़ी अच्छी सी एनालॉजी बताई थी। क्या कहा था, do you have a problem, Answer is yes. Okay. So if you have a problem, okay, so do you have a solution? Do you have a solution for this? So answer might be yes or answer might be no. So if, if you have a solution for this, you have a problem and you have a solution for it, then why to worry? This means no worry, because you have a solution for this, isn't it? So why to worry? Now, do you have a problem? Do you have a solution? No. So if you don't have a solution, then why to worry? Like you know that you can't do anything. There is no solution to it. Then why to worry? Now, do you have a problem? This was yes. Now, do you have a problem? It might be that no, I don't have a problem. Then why to worry? So this analogy shows that if you have a problem or if you don't have a problem, in both the situations, because life can have two consequences, that life might be problematic, life might not be problematic. तो अगर जिंदगी में प्रॉब्लम है, जिंदगी में नहीं प्रॉब्लम है, तब तो वरी करना ही क्यों? जिंदगी में प्रॉब्लम है तो दो सिचुएशन हो सकते हैं, या तो आपके पास उसका सोल्यूशन है या तो नहीं है। सोल्यूशन है तो भी क्यों प्रॉब्लम कर, तो भी क्यों टेंशन, नहीं है सोल्यूशन तो जब नहीं है तो, तो क्या टेंशन है ना। तो ये वाली चीज मेरे को बहुत अच्छी से हिट की थी। मेरे को लगा अरे हाँ यार, बात तो बहुत सही है, जिंदगी में फिर टेंशन ले ही क्यों। क्योंकि पुरानी कहावत है, पुराने ज़माने के बड़े बुजुर्गों ने कहा है, होई है वही जो राम रची राखा। राम जी ने जो लिख दिया है, या कहते हैं ना डेस्टिनी में जो लिखा है, होना तो वही है। आपका काम है कर्तव्य करना, आप अपना कर्तव्य कीजिए, फल आएगा नहीं आएगा, कैसा आएगा, ये आपके हाथ में नहीं है। और इसीलिए कहता हूं, यहाँ पे जो चीज़ लिखी हुई ना कि आप वो कीजिए जो आपको सही लगता है, आपको जो सही समझ में आ रहा है, जो आपका दिमाग कह रहा है, बाकी उससे रिजल्ट क्या आने वाला है उसको भूल जाइए। और जब ऐसा सोच के काम करना शुरू करेंगे तो अपने आप आपके हिस्से की जो मेहनत है ना, उसका मेहनताना आपको मिल जाएगा। कहते हैं ना कि जितनी मेहनत करोगे या जितना शक्कर डालोगे उतना मिठास आ जाएगा। बट ये तो बहुत बेवकूफ़ाना स्टेट, तरीका होगा ना कि आप शक्कर डाले जा रहे हैं और आप सोच रहे हैं पता नहीं मीठा होगा नहीं होगा, पता नहीं कितना मीठा होगा। अरे कितना मीठा होगा नहीं होगा, इससे क्या फर्क पड़ता है। शक्कर डालिए, उसको घुमाइए, उसको अच्छे से चलाइए, फिर मिठास कितना आएगा वो दिख जाएगा थोड़ी देर में, है। चलिए, best weapons to overcome failure related thoughts is to take concentrate actions in this regard. अब कैसे एक्शंस ले सकते हैं? Research shows that for each success there is a minimum level of threshold work that must be done to achieve it. कम से कम कुछ अमाउंट ऑफ, क्योंकि कई बार होता क्या है ना, जैसे गीता का यह स्टेटमेंट बहुत कॉमन है, जिसके लिए मैंने एनालॉजी भी दिखाया कि कर्म किए जाए फल की चिंता मत कर, या भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है कि सब कुछ मैं ही करता हूं, तो जो हो रहा है अच्छा वो भी मैं कर रहा हूं, जो हो रहा है बुरा वो भी मैं कर रहा हूं। तो तुम बस कर्म करो इस उद्देश्य से कि मैं कह रहा हूं तुमसे कर्म करने के लिए। तो कई बार जैसे इस, इसी श्लोक में अर्जुन ने श्री कृष्ण से पूछा है कि भगवान जब सब आप ही कर रहे हैं और अगर मैं नहीं भी करूंगा तो भी वो काम होगा ही, और मेरे सारे फल पहले से निर्धारित हैं, मेरा प्रारब्ध, मेरा डेस्टिनी बना हुआ है, तो फिर मैं कर्म ही क्यों करूं, मुझे जरूरत क्या है कुछ कर्म करने की। तो भगवान ने बहुत अच्छी सी बात कही है। भगवान ने कहा कि देखो तुम नहीं करोगे तो कोई और करेगा, और तब तुम्हारा ऐसा नहीं है कि तुम्हें तुम्हारा फल नहीं मिलेगा, तुम्हें तुम्हारा फल मिलेगा, लेकिन प्रारब्ध का निर्माण मतलब किस्मत का फॉर्मेशन आपके कर्मों से होता है। तो आपके कर, कर्मों से, क्योंकि हम बहुत मेहनत करेंगे और हमें कुछ नहीं मिलेगा, ऐसा हो नहीं सकता। तो आप अपने कर्मों को जरूर कीजिए। और यही बात यहां लिखी हुई कि आपको जब सक्सेस पाना होता है ना, तो जितना अमाउंट ऑफ सक्सेस पाना है उसके लिए एक मिनिमम इतना अमाउंट ऑफ मेहनत तो करना ही पड़ेगा। वो अमाउंट ऑफ मेहनत आप कीजिए, उसके बाद क्या होगा वो आपके हाथ में नहीं है, ठीक है। और अगर इस सोच को तुम रखते हो अपने साथ, तो देखो अभी जितनी बातें मैंने बताई इस बात से मेरे को क्या लग रहा है, बस एक ही फीलिंग आ रही है। अगर मैं तुम्हारी जगह होता, स्पेक्टेटर या लिसनर होता, तो मैं इन बातों को सुन के क्या कहता कि ठीक है, मोटा मोटी बात एक ही कह रहे हो सर आप, वो ये कि टेंशन छोड़ो यार, पढ़ते हैं और पढ़ने में मज़ा लेते हैं। पढ़ने में मज़ा लेते हैं मतलब बस पढ़ो, आराम से पढ़ो भाई, मैथमेटिक्स पढ़ो, फिजिक्स पढ़ो, केमिस्ट्री पढ़ो, जो अच्छा लगता है वो पढ़ो, और पढ़ने में मज, मतलब मशगूल हो जाओ। IIT निकलेगा कि नहीं, एनआईटी होगा कि नहीं, आईआईटी एनआईटी कुछ नहीं हुआ तो क्या होगा, प्राइवेट कॉलेज जाना पड़ेगा तो क्या होगा, वो सब छोड़ दो। प्राइवेट कॉलेजेस से लोग बहुत आगे जाते हैं, आईआईटी एनआईटी से भी लोग बहुत आगे जाते हैं, आईआईटी जाके भी लोग बेकार और बेरोजगार रह जाते हैं, प्राइवेट कॉलेज वाले भी बेरोजगार रह जाते हैं। तो सब पॉसिबिलिटी हर जगह है। तो आप सोच के ज़्यादा कुछ कर नहीं पाओगे। हाँ, ये उल्टा हो जाएगा कि जैसे आज मैं बहुत लोगों से सुनता हूं, कई लोग बोलते हैं my class eleventh and twelfth experience was very bad, जिंदगी झंड हो गई थी मेरी, मैंने तो अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, मुझे आज भी याद है यार कितना टेंशन होता था। तो सोच, सोच के देखो, आपकी ज़िंदगी के वो दो साल जो कभी वापस नहीं आएंगे, क्या आप उन दो साल का एक्सपीरियंस खराब करना चाहोगे? या ज़िंदगी का कोई भी साल, कोई भी लम्हा आप क्यों खराब करना चाहोगे? एक्सपीरियंस तो अच्छा ही होना चाहिए ना यार, कम से कम याद तो रहना चाहिए कि हाँ यार क्या दिन थे, मज़ा आया था, बहुत अच्छा था, आई आई एंजॉयड इट. तो बस एंजॉय करो ना, फिर रिजल्ट रिजल्ट भाई मेहनत करते जाओ, तुम्हारा काम है, तुम्हारे हाथ में मेहनत करना, मेहनत करते जाओ, रिजल्ट आ जाएगा।
ठीक है, चलिए जी आगे बढ़ते हैं। अगला point, what is that minimum level of threshold? वो मिनिमम लेवल ऑफ थ्रेशोल्ड क्या है? तो देखो, work to score decent marks in mock test and you will have a very high chance to get into JEE Advanced merit list with a, with a good rank. अभी ये मैं क्यों कह रहा हूं ये समझो। पहला तो देखो, अभी के टाइम पे, अभी के इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो JEE 2023 वाला बच्चा उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं है, सिर्फ मॉक टेस्ट ऑप्शन है। तो मॉक टेस्ट तो मॉक टेस्ट से रिवाइज भी होगा, बिकॉज आपको समझ में आएगा आपको क्या नहीं आता है, वो सारी चीज़ें आप पढ़ोगे, वापस रिवाइज करोगे, फिर मॉक टेस्ट दोगे, फिर रिवाइज करोगे, फिर मॉक टेस्ट दोगे, फिर रिवाइज करोगे, और ये चलता जाएगा। और बस अपना काम, अपना फोकस ना वो घोड़े की तरह बस mock test revision, mock test revision, mock test revision इसी पे डालो। ऐसे मुंडी ऐसे करके ये मत देखने लगना कि IIT में नहीं हुआ तो क्या होगा, IIT में हो गया तो क्या होगा, अच्छा IIT के अलावा क्या ऑप्शंस है, ये, ये सब सोचना बंद करो। सिर्फ मुंडी सीधा करके घोड़े की तरह, जैसे घोड़े को ऐसे लगाते हैं ना, तुमको पता है घोड़े की आंख जैसे तुमने देखी है, घोड़ा का लंबा मुंह होता है तो एक आंख इधर होता है, एक आंख इधर होता है। तो घोड़ा अगर इधर और इधर देखने लगेगा तो वो कभी सीधा नहीं चल पाएगा। और इसीलिए जो टांगे वाला घोड़ा होता है या जिस घोड़े को एकदम सीधा चलाना होता है, हमेशा देखना उसके घोड़े के आंख पे ऐसे लगा रहता है ताकि वो इधर उधर देख ही ना सके, उसको सिर्फ सीधा दिखे। सो दिस हॉर्स वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, ये हॉर्स वाला कॉन्सेप्ट इंसान को, खासकर बच्चे को तो जरूर फॉलो करना चाहिए जो किसी लक्ष्य की तरफ भाग रहा है। समझ रहे हो? चलिए अब instead of just thinking, set weekly targets. Weekly target आप सेट कर लीजिए, work on it and you will find that you have no, you have, you don't have time to think what you use to think. अभी और ये बहुत सिंपल सी बात है, जैसे आप में से कई लोगों ने सुना होगा, कई बार जो लोग डिप्रेस्ड होते हैं, टेंशन में होते हैं, आ, उन लोगों को हमेशा डॉक्टर सजेस्ट करता है कुछ काम कर लीजिए, कहीं जॉब कर लीजिए, कुछ और, आ, लोगों से गैदरिंग में मिलिए। क्यों कहता है? क्योंकि डॉक्टर्स को पता होता है कि जो डिप्रेशन में है, जो ज़्यादा सोचता है, वो अकेला रहेगा तो सोचेगा, काम में रहेगा तो उसको वक्त कहाँ है सोचने का। और यही सेम काम आपके साथ भी है। आपकी पढ़ाई आपके लिए आपको टफ लगती है, इसीलिए आप सोचने लगते हो, लेकिन अगर दिन भर बस बैठ, बैठ के पढ़ते रहोगे या कुछ ना कुछ चीज़ में अपने आप को एंगेज रखोगे तो सोचने का वक्त ही नहीं बचेगा। समझ रहे हो? चलिए, और अभी एक बहुत अच्छी सी चीज़ आपको दिखाता हूं। प्रोक्रेस्टिनेशन एटीट्यूड से बाहर आ जाओगे, डोंट फैक्टर रिलेटिव्स। अच्छा हाँ, रिलेटिव वाली चीज़ अगर किसी को दिक्कत होती है तो भाई ये रिलेटिव वाली चीज़ को ना फैक्टर इन मत करो, बिकॉज ये हमारा भारत है। अरे यहाँ तो माता पिता को भी स्टेटमेंट बदलते वक्त नहीं लगता। जो बाबूजी कल तक गाली दे रहे होते हैं कि नालायक बेहुदा कहीं का एक नंबर का निकम्मा है, पता नहीं कहाँ से आ गया है, लगता नहीं है ये मेरा बेटा है, ऐ-, ऐसे ऐसे टाइप के हमारे इंडियन फैमिली में स्टेटमेंट्स होते हैं। और जिस दिन बच्चे का रिजल्ट आ गया कैमरे पे, सर आपको कैसा लग रहा है, आपका, आपका बेटा इतना अच्छा नंबर लेकर आया? हाँ बहुत अच्छा लग रहा है, हमको, हमको भरोसा था पहले से ही, बहुत मेहनत करता था ये, तो हमको, हमको तो बचपन से ही दिख गया था इसमें कि ये लड़के में बात है, इसलिए हम इसको सारा ऑप्शन दिए कि हम, हम इसको खुला इन्वायरमेंट दिए थे, तुमको जो करना है करो।
तो हमारे इंडियन पेरेंट्स और हमारी इंडियन फैमिलीज तो ऐसी होती है। तो इस इंडियन पेरेंट्स सिस्टम में, इस इंडियन फैमिली सिस्टम में रिलेटिव्स का बोलना बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता और रखना नहीं चाहिए। देखो, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, तो लोगों का काम है कहना, अब आप उनकी बातों को मत सुनिए, आगे बढ़िए, ठीक है। ऐसे बहुत लोग, और अभी फ़र्क पड़ाने लगोगे तो भाई तुम जब जॉब वाले लाइफ में आओगे, प्रोफेशनल लाइफ में आओगे, तो, तो एक और ह-, हज़ार लोग आएंगे और कहने वाले, समझ रहे हो? तो ऐसा मत करना। चलो लेट्स मूव ऑन। अब मैं आपको बताता हूं मैं क्यों कह रहा था कि JEE आसानी से निकल सकता है, Negative thoughts छोड़ो। देखो ये एक बहुत अच्छा सा एनालिसिस लेकर आया हूं। ये JEE ने रिलीज किया था, 2022 का डेटा है। तो 2022 में आईआईटी बॉम्बे ने ये डेटा रिलीज किया था कि जो टोटल मार्क्स होता है, तो जैसे JEE में टोटल मार्क्स होते हैं 300, तो 300 में rank list, common rank list मतलब ये वो बच्चे जो जनरल कैटेगरी वाले हैं, तो जनरल कैटेगरी वाले बच्चे को सिर्फ 15.28%, सिर्फ इतने मार्क्स लाने थे मेंस से एडवांस में क्वालिफाई करने के लिए। आप सबको पता होगा कि भैया मेंस का एक पेपर होता है, उस मेंस के पेपर में टॉप 2.5 लाख बच्चे सेलेक्ट होते हैं अगले एडवांस के पेपर को देने के लिए। तो आपको सिर्फ 15.28% लाना है। मैं सिर्फ 15 को ना मैं थोड़ा और बढ़ा देता हूं, मैं सोचता हूं कि शायद 2-4-5% तो ऊपर नीचे हो ही जाता है, मैं 20% कर देता हूं, हालांकि 20% नहीं जाएगा। और 20 छोड़ो, मैं 25 कर देता हूं। यार 25% मतलब सिर्फ 1/4, सिर्फ 1/4। मैं 20% भी अगर बोलूं तो 300 का 20% मतलब आपको सिर्फ महज 60 नंबर लाना है। और एकदम सेफर साइड में चल जाए ना 25% जितना कि, जितना कि कभी नहीं जाता है। सिर्फ 25% की अगर मैं बात करूं तो 300 का 25% मतलब सिर्फ 75 नंबर लाने होंगे आपको, सिर्फ और सिर्फ 75 नंबर लाने होंगे आपको मेन से एडवांस में क्वालिफाई करने के लिए। तो आपको नहीं लगता कि ये इतना भी कठिन नहीं है? 75 नंबर क्या होता है यार? 75 नंबर का मतलब होता है अगर तुमने 19 सवाल सही सही सॉल्व कर दिए, 19 क्वेश्चंस, 19 फोर ज़ा 76, और आपको सवाल कितने आते हैं? हर एक पेपर में टोटल 30 क्वेश्चन होता है, फिजिक्स में 30, केमिस्ट्री में 30, मैथ्स में 30, टोटल 90 क्वेश्चंस होते हैं। जो 30 30 होता है, हर 30 में 5, अ, आखिरी के जो न्यूमेरिकल रहते हैं उसमें 5 में ऑप्शंस रहता है, तो आपको सॉल्व करना रहता है 25 25 25 75 क्वेश्चन, 75 क्वेश्चन टोटल दिए जाते हैं 90। इस 90 में से मैं सिर्फ 19 बोल रहा हूं, सिर्फ 19, it this is not even 1/4, sorry one, one fourth से थोड़ा ज्यादा है। तो अब बताओ ना, अब, अब इससे, ए, एक मिनट, सॉरी 1/4 भी नहीं है, 90 है ना, हाँ 1/4 भी नहीं है। अब इससे ज्यादा आसान क्या होगा? कुछ होगा सिर्फ, और जबकि 19 क्वेश्चन में बोल रहा हूँ फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स मिला के, तुमको नहीं लगता कि तुम सब में 10-10 क्वेश्चन मिनिमम तो 10-10 क्वेश्चन सॉल्व कर ही दोगे सही सही? इतने सारे तुमको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराया हूं, इतने सारे मॉक पेपर अभी कराऊंगा, 10 क्वेश्चन कुछ नहीं होता यार।
बस इतना ही चाहिए। तो अगर सोचने का, देखो आज मैं ये मोटिवेशनल वीडियो ले रहा हूं तो आज तुम जरूर सोच रहे होगे कि अरे हाँ सर ये तो बहुत आसान है। तो सोचने का नजरिया है बेटा। अब अगर सोचने बैठो तो तुमको लगेगा कि अरे हाँ ये तो बहुत आसान है, लेकिन अगर नेगेटिव सोचने के बैठो तो तुमको लगेगा अरे बाप रे आईआईटी इतना टफ है क्या, मतलब सोचो 20 लाख बच्चे, प-, 15 लाख बच्चे बैठते हैं, उसमें से सिर्फ 2.5 लाख को निकालना, और 2.5 लाख को निकालने के लिए इतना कम नंबर चाहिए, ये भी नहीं आ रहा बच्चों को। भाई साहब पेपर तो बहुत टफ होगा, हमसे तो नहीं हो पाएगा, मुश्किल है। और भाई कौन-कौन लोग बैठे हैं, अरे पिछले साल वाले ड्रॉपर भी बैठे हैं, ओ भाई वो तो 3 साल से पढ़ रहे हैं, और मैं तो अपना 11th का आधा तो वे मतलब पूरा वेस्ट कर दिया, एक साल वेस्ट कर दिया, मैं तो 12th से पढ़ना शुरू किया हूँ। कुछ लोग सोचेंगे मैं तो 12th भी आधा से पढ़ना शुरू किया हूँ। तो नेगेटिव सोचने बैठो तो अथाह है। तो हमेशा ध्यान रखिएगा ये जो दुनिया है ना, इस दुनिया में सारी चीजें अथाह है। आप जैसे होंगे आपको वही मिल जाएगा। अगर आप पॉजिटिव इंसान हैं तो आपको चारों तरफ पॉजिटिविटी दिखेगी। अगर आप नेगेटिव सोचना चाहें तो आपको भर भर के नेगेटिव चीजें मिलेंगी। अगर आप प्यार करने वाले इंसान हैं तो आपको चारों तरफ सब कोई प्यार करेगा। अगर आप बड़े, अ, खड़ूस उज्जड़ टाइप के लोग हैं तो आपको वैसे ही लोग मिलेंगे। इसीलिए किसी ने सही कहा है, your outer world is always a reflection of your inner world. आपकी बाहरी दुनिया आपके आंतरिक दुनिया का प्रतिबिंब होती है। तो अगर बाहर की दुनिया में आपको ये महसूस हो कि ज्यादा परेशानियां दिख रही हैं, मतलब समझ जाइएगा दिक्कत अंदर है। समझ रहे हो? तो मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, उम्मीद करता हूं, और इवन इंडिविजुअल्स तो बहुत ही कम है, उम्मीद करता हूं कि ये सारी चीजें आपको समझ आ रही होंगी। तो काफी कम नंबर लाने हैं आपको, कोई ज्यादा बड़ा तीर मारना नहीं है इस JEE एडवांस में क्लियर करने के लिए। और मैं तो कहूंगा ठीक है ये तो मिनिमम है, पॉजिटिव सोचने के लिए ये कर सकते हो, लेकिन मैं कहूंगा कि एक अच्छा टारगेट लेके चलो कि हाँ आप मॉक टेस्ट दो, हर रोज मॉक टेस्ट दो और अपने मॉक टेस्ट के नंबर को बढ़ाओ। हो सकता है धीरे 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 कोशिश करते करते ये मिनिमम से आप काफ़ी ऊपर चले जाओ, हो सकता है 40-50% पे चले जाओ, टॉप मार दोगे। समझ रहे हो? चलिए, तो ये सारी चीज़ें मैंने जो आपको बताई इसका खास ध्यान रखिएगा। एंड JEE में क्वालिफाई करना इतना मुश्किल नहीं है। There is no reason to think I will not qualify JEE। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखिएगा, ऐसा कोई कारण है नहीं सही में। अगर आप गरीब हैं तो गरीब का बच्चा भी JEE जाता है, अगर आपका शरीर का कोई अंग खराब है तो विकलांग भी JEE जाते हैं, अगर आप लेट से पढ़ना शुरू किए तो बहुत सारे लोग लेट पढ़ के भी JEE में गए हैं, अगर आपका एक साल बर्बाद हो गया तो बहुत सारे ऐसे लोग गए हैं जिनका 1.5 साल बर्बाद हो गया था फिर भी JEE गए। So there is absolutely not even one single reason that why you should not go to JEE, why you should not go to an IIT. There is every possible reason that you will go to IIT. Only you need to think that.
ठीक है? So ladies and gentleman, I hope कि मैंने अपना पॉइंट क्लियर किया होगा, और अगर आपको पॉइंट क्लियर है तो मैं बस चाहता हूं सारे बच्चों से कि इसी अफर्मेशन के साथ, जिस जोश और जिस भरोसे के साथ मैं कह पा रहा हूं, आप भी इसी भरोसे और जोश के साथ नीचे इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में एक बार लिखिए that yes sir I will surely crack JEE। और ये वाला वीडियो ना शेयर करके अपने व्हाट्सएप में किसी, मतलब मम्मी उम्मी पापा को, पापा वगैरह को किसी को भेज दो, ताकि याद रहे कि इस वीडियो में जब JEE का एग्जाम हो जाए ना तो तुमको वापस आके इसी वीडियो में कमेंट, इस कमेंट को एडिट करना है that I put this comment on this day, आज का डेट डाल देना, एंड आई हैव कम। जब JEE का एग्जाम हो जाएगा ना तो कर, वहां पे उस, उस कमेंट को एडिट करना that I have come today and yes I can very proudly say that I have qualified JEE। तो ये वाला एक्टिविटी करो सो दैट कि तुम्हारे दिमाग में भी रहेगा कि हाँ तुमने कहीं पब्लिकली हजारों करोड़ों लोगों के बीच में ये एक्सेप्ट किया है, ये चैलेंज किया है खुद को कि हाँ तुम JEE निकालोगे, और इस डर से तुम हर रोज प्रयास करोगे। तो सारे लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा जरूर कि yes sir I will surely qualify JEE। और जब JEE का, JEE का एग्जाम हो जाए ना 2023 वाले चाहे 24 वाले, तो वापस आके इस वीडियो पे एडिट करना। चाहो तो इस वीडियो को रेफरेंस रखने के लिए व्हाट्सएप पे, कहीं इंस्टाग्राम पे, किसी पे, किसी को शेयर कर दो ताकि याद रहे कि मैंने इसको भेजा है। समझ रहे हो? ये काम जरूर कीजिएगा। और अगले वीडियो आपको किस चीज़ पे चाहिए ये भी मुझे बेझिझक बताइए इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में, मैं उस टॉपिक पे वीडियो जल्द से जल्द आऊँगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा and make sure to subscribe the channel. चलिए मुलाकात करते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए ख्याल रखो। Take care, bye bye and good night. Bye bye.